90 परसेंट लोग से भी ज़्यादा लोग ये गलती कर रहे हैं और तीन ये बड़ी चीज़ें जो है प्रॉब्लम्स आपके डॉग ब्रीड में क्रिएट कर रही है और काफ़ी सीरियस इश्यूज आपको देखने को मिल सकता है अगर ये तीन चीज़ों को आप इग्नोर करते हो तो। तो ये वीडियो में मैं काफ़ी जल्दी जल्दी बताऊंगा, आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लूँगा और बताने वाला हूँ तीन चीज़ें कौन सी है। तो आप सबका स्वागत है At mix में, जहाँ पे डॉग के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हम लाते रहते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ऐसे तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो ओनर्स नोइंगली और अननोइंगली कर देते हैं, लेकिन मैं आज ऐसी बताऊंगा जो लोग उनको पता भी नहीं होता और ये गलतियां हमेशा करते रह रहे हैं। तो नंबर वन पे बढ़ते हैं। नंबर वन पे है ह्यूमन मेडिसिन। अब देखिए, डॉग ब्रीड भी जो है एक लिविंग बीइंग है, उसको भी हमारे जैसा ही प्रॉब्लम्स होती है, चाहे वो बीमार हो या फिर कुछ लगना हो या फिर कुछ भी हो। तो काफ़ी सारे लोगों को क्या लगता है कि ह्यूमंस की मेडिसिन, जैसे कि हम लोगों को दर्द ना हो इसलिए हम पेन किलर लेते हैं, काफ़ी बार बुखार आ गया तो दवाई ले ली, कुछ भी ले लिया, हेडेक आ गया तो वैसे ही वो समझते हैं कि हम तो डॉग ब्रीड को भी दे सकते हैं। तो वो क्या करते हैं, ह्यूमंस मेडिसिन जो होती है, जो ह्यूमन के लिए बनी होती है, वो डॉग ब्रीड को खिला देते हैं। अब वो केस कोई भी हो, चाहे डॉग ब्रीड को लगी हो, चाहे आपका डॉग ब्रीड ना हो, स्ट्रीट डॉग ब्रीड हो जिसकी हेल्प करने के लिए आप कर रहे हो, लेकिन आप हेल्प करने जा रहे हो, वो आपका इंटेंशन अच्छा है, लेकिन जो ह्यूमन मेडिसिन उसके लिए हार्मफुल है, उससे जितनी प्रॉब्लम उसे नहीं हो रही है उससे दुगनी प्रॉब्लम और भी होना स्टार्ट हो सकता है, सीरियस इश्यूज भी हो सकते हैं, चाहे वो स्ट्रीट डॉग हो या आपका खुद का डॉग ब्रीड हो जिसे आपने पेन किलर दे दिया हो सोच के कि चलो इसका दर्द कम होगा, लेकिन उसको इससे ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इन सिचुएशन में सबसे अच्छी जो बेस्ट चीज़ जो आप कर सकते हो वो है डॉग वेट के पास ले जाए इसको, डॉक्टर जो होते हैं डॉग के लिए स्पेशल उनके पास ले जाइए। वो जो सारी जानकारी देख के क्या सिचुएशन है डॉग ब्रीड को, क्या प्रॉब्लम हो रही है, हिस्ट्री देख के वो इलाज करेंगे। इसलिए अपने आप से कुछ भी ह्यूमन मेडिसिन डॉग ब्रीड को कभी फीड ना करें। नंबर टू आता है स्पेशली न्यू ओनर्स के लिए, जो काफ़ी लोग यही गलती कर देते हैं कि अपना पप्पी जो है ला दिया, कुछ दिन नहीं हुए तो उसके लिए टॉय तो लाते हैं, ये सारे एक्साइटेड होते हैं कि हमारे पप्पी को खिलाना है, खेलना है, रहना है। तो वो क्या कर देते हैं, कुछ ऐसे स्मॉल टॉयज़ ले आते हैं जो डॉग ब्रीड के मुंह के अंदर भी चले जाते हैं। अब मुंह के अंदर चले जाते हैं मतलब इसका मतलब यानी कि चीव कर सकता है सिर्फ, नहीं गले के अंदर भी चले जाते हैं, इतने छोटे होते हैं वो। इसलिए हमेशा अवॉइड करें ऐसे छो, इतने छोटे जो टॉयज़ होते हैं या फिर कुछ और ला रहे हो आप। काफ़ी लोग जो है डॉग बोन्स भी जल्दी एज में दे देते हैं, तो जल्दी एज में ना दे, एक प्रॉपर शेड्यूल देख लीजिए, जब वो बड़े हो जाते हैं उसके बाद आपको डॉग बोन्स देने चाहिए, वरना अभी तो उसके दांत भी नहीं आए होते, उसे ऐसे ही दे देते हो। काफ़ी बार डॉग ब्रीड के गले में अटक जाता है, चाहे वो टॉय हो या फिर ऐसी चीज़ें हो। तो ये सबसे बड़ी गलती मैंने नोटिस की थी, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि तीन चीज़ों में से एक वन ऑफ the important चीज़ है। तो अपने डॉग ब्रीड को कभी भी जो है स्मॉल इतने टॉयज़ ला रहे हो तो इतने स्मॉल मत लाइए कि उनके गले में अटक जाए या निकल जाए वो।
थर्ड पॉइंट को मैं तीन पॉइंट में डिवाइड करूंगा जो कि नॉर्मली लोग करते हैं। सबसे पहले जो कुछ ऐसे फूड्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं जो डॉग ब्रीड के लिए हेल्पफुल नहीं होते, हार्मफुल होते हैं, तो भी वो दे देते हैं, जैसे कि ग्रेप्स हो गए या फिर कोई और बहुत सारे हो गए, उनमें से है। सेकेंड पॉइंट आता है कि आप अपने डॉग ब्रीड की बाथिंग करते हो या फिर कुछ और चीज़ें करते हो तो ह्यूमन प्रोडक्ट का यूज़ कर लेते हो, जैसे कि ह्यूमन शैम्पूज़ हो गए, ह्यूमन का कुछ और हो गया, तो वो सब मत कीजिए, वो केमिकल्स डॉग ब्रीड के लिए हार्मफुल हो सकते हैं। आप जो कोकोनट ऑयल है वो लगा सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन बाकी चीज़ें जो ह्यूमन की शैम्पू होती है वो डॉग के लिए यूज़ ना करें, वो एक बड़ा खतरा हो सकती है आपके डॉग ब्रीड के लिए। और थर्ड आता है कि जो वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग तो करा ही दोगे, नहीं कराते तो उससे प्रॉब्लम होगी, लेकिन उसके बाद भी क्या करते हैं लोग, सिर्फ छाछ और ये मिल्क खिला देते हैं, तो ऐसा मत कीजिए। मिल्क तो हार्मफुल होता है, वो साइलेंट किलर होता है, धीरे धीरे आपके डॉग ब्रीड को हार्म करेगा। और रेगुलरली होममेड फूड दोगे तो उसके कारण डॉग ब्रीड को स्किन इन्फेक्शन, स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है, इसलिए उसको रेगुलरली होममेड फूड ना दे, कभी कभी चेंज करते रहिए, डॉग फूड देते रहिए, कभी होममेड फूड कभी और। इफ़ अगर आप अपने डॉग ब्रीड के लिए अच्छा फूड ला सकते हो तो वो भी दे सकते हो। तो ये तीन चीज़ें थी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जानना आपके लिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो है इन्हीं की वजह से अपने डॉग ब्रीड के लिए जिम्मेदार होते हैं काफ़ी सारी प्रॉब्लम की। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगला वीडियो का टॉपिक इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, जो कि काफ़ी लोगों को पता नहीं है। तो ये वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाएगी। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।